दोस्तों, अगर आप औरत का ये अंग चाट लेते हैं तो आप करोड़पति बन जाओगे। जी हाँ दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी ने शास्त्रों के मुताबिक इस अंग को इतना शुभ बताया है कि अगर कोई मर्द इसे चाट लेता है तो वह अमीर बन जाता है। जी हाँ दोस्तों, वह अंग कौन सा है जिसके बारे में आचार्य चाणक्य ने शास्त्रों के मुताबिक कहा है कि ये अंग बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है और इस अंग को चाटने के लिए मर्द तरसते रहते हैं। दोस्तों, ये जानने के लिए आप इस वीडियो के आखिर तक जरूर बने रहें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहे, आपके घर में धन दौलत आए और माँ लक्ष्मी आपको धन से आपके घर को भर दें, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें जय माता लक्ष्मी। तो दोस्तों, जानते हैं इस वीडियो के अंदर आचार्य चाणक्य जी ने औरतों के किस शुभ अंग के बारे में जिक्र किया है। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी एक बहुत बड़े विद्वान थे जिसकी नीतियों पर चलकर आज लाखों लोग अमीर बन चुके हैं और वो अपने जीवन में सफल इंसान बन चुके हैं। आचार्य चाणक्य की नीतियाँ मनुष्य के जीवन को बदलने का बहुत ही ज़्यादा अच्छा कारगर उपाय है। अगर कोई भी मनुष्य आचार्य चाणक्य की इन नीतियों को अपने जीवन में उतार लेता है तो सफलता उनके कदम चूमती है। आचार्य चाणक्य जी के अनुसार औरतों के कानों के जो पीछे वाला हिस्सा होता है वो अति शुभ माना जाता है। शास्त्रों के मुताबिक इस हिस्से में माँ लक्ष्मी जी की कृपा बरसती है। अगर आप इस हिस्से को अपने मुंह से ये या अपनी जीभ से स्पर्श करते हैं तो उस स्पर्श करने वाले इंसान की किस्मत के द्वार खुल जाते हैं। उसे जीवन में कभी भी पैसों की किल्लत नहीं आती है और आप अपने जीवन में कामयाब और एक महान इंसान बन जाते हैं। आप जो भी काम करोगे आपका काम शुभ होगा, आपका काम बनता चला जाएगा। इसलिए आप इस उपाय को अपने जीवन में एक बार ज़रूर करें, जिससे माँ लक्ष्मी आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन्न होंगी और आपके ऊपर अपनी कृपा बरसाए रखेंगी। तो दोस्तों, अगर दोस्तों आप इस उपाय को करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा। तो आज की वीडियोस में बस इतना ही। वीडियोस पसंद आए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।